Hello guys, welcome or welcome back to my channel. So guys, I hope all are doing well. Today I'm going to sharing with you very excited topic. आप देखने के लिए excited हो ना? मैं तो बहुत ज़्यादा ही excited हूँ आपको शेयर करने के लिए। Yes guys, आपने ठीक ही गेस किया ना। तो आज मैं ना ये वाला जो मेकअप लुक अभी क्रिएट किया हूँ ना, ये स्पेशल करके मैं आपके लिए ही बनाया। एंड अभी जैसे कि समर चल रही है तो मैंने समर को ही रिलेट करके अभी एक Summer Makeup Look, एक elegant makeup look ही ये क्रिएट किया हूँ। खुद ही मुझे कमेंट सेक्शन पे बताना ये वाला मेकअप लुक आपको कैसा लग रहा है, क्या लग रहा है। एंड हाँ, आप तो फुल ट्यूटोरियल देखने के बाद ही आपको तो और भी मज़ा आएगा देखने में, और मज़ा आपको और भी आएगा क्योंकि मैं थोड़ा थोड़ा करके टिप्स भी आपको ये वीडियो में बताया ताकि आपको मेकअप करने में ना, आप सपोज बिगिनर हो या फिर आपको थोड़ा बहुत मेकअप करना भी आता है ना, फिर भी आपको ये जो वीडियो है ना आपके लिए बहुत ज़्यादा ही हेल्पफुल होगा। एंड मैंने जो भी टिप्स आपको शेयर किया है ना वो बहुत ज़्यादा ही इंफॉर्मेटिव है, आपको बहुत ज़्यादा ही अच्छा लगेगा। गाइस, आप अगर मेरे चैनल को अभी न्यू देख रहे हैं तो please subscribe to my channel and उसके पास बेल आइकन को भी क्लिक कर देना ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगी आपके पास तुरंत ही नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। Let's get started.
So guys, first of all मैंने मेकअप करने से पहले मेरे फेस को अच्छे से प्रीफ करूंगी with my favourite products. So यहाँ पे मैं क्लींजर से फेस को अच्छे से क्लीन करूंगी because मैंने फेस वॉश कुछ टाइम पहले ही लगाया था तो इसीलिए मैंने रिपीट नहीं किया हूँ। सो क्लींजर लगाने के बाद ना बहुत ज़्यादा ही फेस सॉफ्ट ही हो जाता है एंड बहुत अच्छे से फेस ग्लो भी करता है। एंड नेक्स्ट मैं यहाँ पे लिप को मॉइस्चराइज कर दूँगी। नेक्स्ट मैं गुड वाइब्स का ग्रीन टी टोनर लगाया हूँ फेस में एंड उसको भी मैं अभी छोड़ दूँगी ऑब्जर्व होने के लिए। एंड ये जो गुड टोनर है ना बहुत ज़्यादा ही अच्छा होता है पिंपल एंड एक्ने स्किन के लिए एंड ये फेस को ऑयली फ्री भी बनाता है, बहुत ज़्यादा हाइड्रेट भी रखता है, तो ये मेरा फेवरेट है। Then ये पॉन्ड्स का लाइट मॉइस्चराइज़र एंड ये लोटस का सनस्क्रीन, ये दोनों का ही मैं मिक्स करके ही लगाती हूँ फेस में। एंड जैसे कि आप जानते हैं समर में तो सनस्क्रीन बहुत ज़्यादा ही मतलब इम्पोर्टेंट होता है, मोस्ट ऑफ प्रोडक्ट ही है समर में, तो विदाउट सनस्क्रीन तो हम बाहर ही नहीं जा सक जा सकते हैं। ये दोनों को मैं अच्छे से मिला के लगाऊंगी एंड हो गया, that's it. ये छोटा सा मैं एक स्किन केयर बिफोर मेकअप करती हूँ ताकि मेकअप जो है बहुत ज़्यादा बेस्ट बनेगा, बेस जो है बहुत ज़्यादा अच्छा बनेगा एंड ग्लोई भी बनेगा। सो नेक्स्ट मैं यहाँ पे ब्लू हेवन का प्राइमर यूज़ करूँगी। ये सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है, ऑयली स्किन के लिए बहुत ज़्यादा ही अच्छा होता है, ऑयली फ्री ये भी है, तो ये मैं यूज़ कर लूँगी फेस में, अच्छे से स्प्रेड करके लगाऊंगी।
एंड ये लगाने के बाद ना फेस बहुत ज़्यादा ही मतलब प्लेन प्लेन ऐसे लगता है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी हो जाता है। एंड उसके बाद मैं ये maybelline fit me का ये फाउंडेशन मैं यूज करूँगी। ये एक्चुअली फोर फिनिशिंग वाला फाउंडेशन ये है। तो मैं यहाँ पे लाइट मतलब मेकअप करती हूँ तो इसलिए मैंने बहुत ज़्यादा कम ही मेकअप को, बहुत ज़्यादा कम फाउंडेशन यूज़ किया हूँ। एंड आप आपकी रिक्वायरमेंट वाइज कर सकते हैं। तो नेक्स्ट मैं यहाँ पे ब्यूटी ब्लेंडर में ब्लेंड कर लूँगी एंड उसके बाद मैं कंसीलर अप्लाई करूँगी स्विस ब्यूटी का, क्योंकि थोड़ा थोड़ा मतलब पिंपल का जो स्पॉट होता है या फिर डार्क स्पॉट कहाँ पे भी होता है तो ये कंसीलर जो है बहुत ज़्यादा अच्छे से काम करता है। तो मैंने फेस में भी इसको अच्छे से मतलब ब्लेंड भी कर दिया हूँ। एंड उसके बाद ना मैं कम्पैक्ट यूज़ नहीं करूँगी, ये है लैक्मे का मेरा एक पाउडर टाइप का ये है, तो ये सन प्रोटेक्शन वाला पाउडर ये है, तो इसको मैं अभी लगा दूंगी अच्छे अच्छे करके ताकि फेस जो है पैची नहीं लगेगा। एंड उसके बाद मैं एक ब्रश में, मेकअप ब्रश में ही पाउडर जो है पाउडर को पूरा अच्छे से क्लीन कर दूंगी ताकि फेस जो है बहुत ज़्यादा मतलब सॉफ्ट लगेगा एंड ग्लोई भी लगेगा। एंड कहाँ से भी थोड़ा सा भी पाउडर होगा तो भी ये निकल जाएगा। एंड उसके बाद मैं मेरा आईब्रो को फिल करूँगी and with the help of Wet and Wild का, ये मैंने अभी न्यू ही परचेज किया था। एंड ये जो है मैंने आज फर्स्ट टाइम ही यूज़ करती हूँ। दे, देखते हैं ये कैसा है क्या है, आईब्रो को किस टाइप का ये फिल करता है। मेरा तो आईब्रो जो है बहुत ज़्यादा डार्क है तो इसलिए यहाँ पे मैंने ब्राउन सेट को पिक किया हूँ। एंड ब्राउन सेट मैं लेके थोड़ा सा कम ही करके आईब्रो यूज़ करूँगी ताकि आईब्रो जो है बहुत ज़्यादा मतलब डार्क नहीं बनेगा एंड अच्छे से ये दिखेगा भी। तो उसके बाद मैं यहाँ पे फेसेस कनाडा का ये काजल मैं अप्लाई करूँगी आईज़ पे। ये बहुत ज़्यादा मतलब वाटरप्रूफ ये है, दो दिन तीन दिन के लिए भी मेरा मतलब आईज़ पे ये रहता है। एंड उसके बाद मैं आईज़ मेकअप थोड़ा सा ही लाइट ही करूँगी, आईज़ मेकअप बहुत ज़्यादा मतलब ऐसे गॉर्जियस वाला नहीं करूँगी, बहुत कम मतलब लगा के ही करूँगी। तो यहाँ पे मैंने वेट एंड वाइल्ड का ही आई शेडो पैलेट लिया हूँ एंड ये जो है एक लाइट शेड ही मैं यूज किया हूँ एंड एक ब्राउन शेड लिया हूँ। तो मैं ये जो ब्रश भी जो यूज़ करती हूँ ना आईज़ पे, ये एक्चुअली मतलब रॉन्ग वाला ब्रश है। इस टाइप का ब्रश में आईज़ मतलब आईज़ को आई शेडो को कभी भी ब्लेंड नहीं करना चाहिए, ये ठीक ही नहीं होता है, मतलब ये ठीक से ब्लेंड ही नहीं होता है। बट फिर भी मेरे पास तो नहीं है तो क्या करूँगी, मैं ऐसे ही कर देती हूँ। तो मैंने लाइट ही ले लिया हूँ आईब्रोज़ को एंड आई शेडो को ऐसे ही मैंने लगा लिया हूँ। Then उसके बाद मैं ना यहाँ पे आईब्रोज़ को नी, नीचे को थोड़ा हाईलाइट करने के लिए मैं एक हाईलाइट वाला सेट को लेके इसे हाईलाइट कर दिया हूँ, बस हो गया। एंड मैं काजल तो लगा लिया हूँ एंड नीचे में थोड़ा सा जो ब्राउन जो सेट लिया था ना आई आई शेडो का, उसको मैं लगा दूंगी। एंड मैं आई लाइनर को फिल नहीं करूँगी, I mean eye liner मैं यूज़ नहीं करूँगी, बस मस्करा ही लगा दूंगी क्योंकि मैं बहुत कम प्रोडक्ट को लेके लगा मतलब बहुत कम प्रोडक्ट को यूज़ करके ये मेकअप बनाना चाहती थी, इसीलिए आईलाइनर को मैं स्किपिंग कर देती हूँ। एंड उसके बाद ना मैं आ, मतलब फेस में ये ये स्विस ब्यूटी का ब्लॉस एंड हाइलाइटर ये है, तो ये दोनों में ही ये काम ही आ जाएगा। मुझे इतना ज़्यादा मतलब आ, क्या चिक चिक वाला इतना नहीं चाहिए, मैं बस सिंपल से ही मेकअप करना चाहती हूँ, तो इसलिए मैं इसको पूरा मिला के ही चार जो सेट को मिला के ब्लॉस एंड हाइलाइटर एक बार में ही लगा दिया हूँ। थोड़ा चीक पे लगा दिया एंड ये चिक बोन पे एंड वहाँ पे फॉरहेड पे थोड़ा सा एंड नोज़ पे, तो हो गया। Then last में मैं ये ग्लाम ट्वेंट ग्लाम का जो लिपस्टिक का है, ये मेरा बहुत बहुत ज़्यादा ये फेवरेट वाला लिपस्टिक है, इसको मैं लगा दिया हूँ। एंड उसके बाद मैं मेकअप को मेकअप सेटिंग स्प्रे में ये स्प्रे कर दूँगी मेकअप को, ताकि ये Summer makeup जो है, जैसे कि ये Summer makeup है तो इसीलिए ये बहुत ज़्यादा मतलब ग्लो करेगा एंड बहुत टाइम के लिए भी ये रहेगा। एंड ये जो मेकअप है आप पार्टी के लिए भी इसको मतलब कैरी कर सकते हैं and and usually college and office के लिए भी आप इसको कैरी कर सकते हैं। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे मैं एक कुर्ती मतलब पहना हूँ वाइट का, नेवी ब्लू कलर का एंड उसके साथ मैंने पेयर अप किया हूँ वाइट कलर का लेगिंग्स के साथ। एक्चुअली ये जो कुर्ती है मैंने इसको फिटिंग नहीं किए थे, तो इसीलिए मैंने इस टाइप का मतलब मुझे थोड़ा लूज ये हो रहा था, बट क्या करूँ मैं पहन लिया हूँ। तो यही मेरा फाइनल लुक है। आपको कैसा क्या लग रहा है प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन पे।
आपको सो गाइस आपने देखा ना मैंने कितना अच्छे से आपको स्टेप बाय स्टेप करके पूरा मेकअप लुक को डिस्क्राइब किया हूँ आपके सामने। इसमें से तो आपको बहुत कुछ ही सीखने के लिए मिल जाया होगा, क्योंकि मैं जैसे कि आपको बाय स्टेप ही बताया एंड एक एक करके भी आपको टिप्स भी मैंने दिया ताकि आपको बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगा। क्योंकि आप सपोज बिगिनर हो या फिर आपको थोड़ा बहुत भी मेकअप करना है तो भी आप ये वाला मेकअप लुक को क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि ये जो मेकअप लुक है ना समर के लिए बहुत बहुत ज्यादा ही ये परफेक्ट है। एंड uh, मैंने तो बहुत कम ही प्रोडक्ट यूज किया है, जो सारे जो भी प्रोडक्ट मैंने यूज किया हूँ ना ये सारे का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आपको सपोज uh, मतलब लेना है। एंड मैंने स्क्रीन पे भी दिखा दिए, आपको सपोज ये वाला परचेज भी करना है ना, आप फोटो को क्लिक करके डायरेक्टली मेरा जो स्क्रीनशॉट लेके uh, मतलब सर्च भी कर सकते हैं जो भी वेबसाइट में। ओके, एंड सेकेंड जो बात है ना, ये जो लुक है ये इतना ज्यादा कंफर्टेबल लगता है ना, आ, मतलब मैं यहाँ पे आ, पूरा कॉटन का ही कुर्ती वेयर किया हूँ एंड नीचे लेगिंग्स भी पहना हूँ, मैं आपको फुल लुक भी तो दिखा दिया हूँ। एंड ये जो मेकअप है ना, आप सपोज कॉलेज गोइंग गर्ल हो या फिर आप कहाँ पार्टी वगैरह दिन में पार्टी वगैरह कहाँ जाते हो समर में, तो आप इस टाइप वाटर प्रूफ वाला कर सकते हैं। जो और कहाँ मतलब वेस्टर्न ड्रेस में कंफर्टेबल हो तो आप वेस्टर्न ड्रेस भी वेयर कर सकते हैं ये वाला मेकअप लुक में। एंड हेयर स्टाइल जैसे कि आप देख सकते हैं, हेयर स्टाइल मैंने ऐसे ही छोड़ दिया एंड फ्रंट का जो हेयर है ये सारे मैंने पीछे ही कर दिया। यहाँ पे ना मैं आप जैसे कि देख सकते हैं ऑक्सीडाइज का एक इयरिंग्स मैंने पहना। ये इयरिंग्स जो है मुझे बहुत बहुत ज्यादा ही अच्छा लगता है एंड बहुत ज्यादा लाइट वेट भी ये है, तो इसीलिए मैंने इसको पहन लिया। एंड ये कुर्ती के साथ भी ये बहुत ज्यादा कॉम्प्लीमेंट करता है। बस इतना ही है। एंड आई मेकअप भी आप जैसे कि देख सकते हैं मैंने बहुत ज़्यादा लाइट में बनाया
जैसे कि गर्मी तो बहुत ज़्यादा लगता है एंड स्वेट भी बहुत ज़्यादा होता है, तो हम ऐसे मेकअप करेंगे जैसे कि हैवी नहीं लगेगा, स्वेट भी नहीं होगा, पूरा SweetProof भी होगा। तो इसलिए मैंने जो भी सारे जो चीज़ भी यूज किया हूँ सारे अच्छा अच्छा ब्रांड का ही है।
Guys, मेरे वीडियो को इतने टाइम देखने के लिए ना आपको thank you, thank you so much. So don't forget to like, share and subscribe to my channel. Also follow me on Instagram. Thank you for watching. Bye, see you in next vlog. Stay happy and stay healthy.